सत्ता और कुर्सी के मुह में निताओं का दल बदलना आमबात हो गया है। पर जम कर भरास निकला और लालू यादों का गुर्णगान करना शुरू कर दिया। तो पतरकार पर ही भड़ गये। दर सल आपको बताते चले कि भश्पा एमस्री टुना पांडे का भाई बच्चा पांडे राज़त के टिकट पर बढ़रिया विधान साबा से चुनावी मैदान में है। लेकिन जद्वी बिधायक शाम बहादू सिंग ने इनको करारा हार दिया था। लेकिन फिर अचानक राज़त के टिकट पर बढ़रिया से चुनावी मैदान में हैं। दबी जुबान यभी बात सामने आ रही है कि अभी तक राज़त के करकर तक काफी आकरोस में हैं। क्योंकि इस बिधान साबा से राज़त के बड़े बड़े नेता चुनावी मैदान में थे। लेकिन पार्टी के दोवरा जो नीने लिया गया वो बिलकुल अलग था। बढ़ाल इन सभी नेताओं को मनाने में पार्टी के सिर्स नेता जुटे हुए हैं। ऐसे में राज़त के ही नेता डक्टर असरफ अली के अलावे और भी नेता पार्टी शेप बागी होकर निर्दलिये चुनावी मैदान में हैं। और इस शमें डक्टर असरफ अली का पर्वरा भारी है। सबी जगह चर्चा का बिसे बना हुआ है। आए सुनाते हैं बच्चा पान्डे का भाई MSG टूना पान्डे ने किस तरह से मीडिया पर भ्राट थे। जिस दीन हों गया। जिस दीन आप लोग कहते थे जंगल राट था ना बिहार कहा करा था चोवालीस परसेंट आईये साइपियस अफसर बिहार से बंते थे। आसे पंद्रह साल पहले आप आकरा उठाईये। चोवालीस परसेंट जब राजात की सरकार थी। मानिये मुकमंत्री जी रावडी देवी जी मानिये मुकमंत्री यालू परसाद जी जब थे। मानिये यहां के सांसथ जबी साबुदिन शाब हुआ करते थे। उस टाइम चोवालीस परसेंट आईयेस आईपियस बिहार पैदा करता था। मात्र 13 परसेंट में बिहार से मढ़ गया है। जोड़िये बिहार कहां चला गया है। अब यह रोड इसी रोड से आ रहे हैं तक विजे पैसा रोड बना हुआ है। तुना पांडे विजे भी छोड का राज़त जॉइन कर लिया है। सार हमें तो जब से जन मिलिये तब से हम हमेशा स्यूशंकर यादोजी का साथ मुर्दागी से भुटते रहें। हमेशा सावधिन साथ रहें। हम तो 2014 से सारे भी पक्षी कहते हैं। फुलोप एंडिये के लूप इतना पांडे तो सावधिन साथ पे चंचा है। और रजएडी का एजेंट है। उस जब कहता है फिर टिकर भी हमको देता है। हम तो वह दिन ब्यान दिये कि तुम निकलता है क्यों नहीं पांडिस से। आप मेडिया बंदू सागरा है कि आप पांडी के आला कमान को देजिए। वह कल निकाल दे हमको पाटीस से। वह तो 2014 से हमको करता है क्या दिके एजेंट है। 2015 में भी हमको टिकर दिया। क्यों दिया टिकर? यानि इचले चिना में आपका संदाजुक्त में वही लोग बोट देंगे। दुगाय का दीव काएंगे। आप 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 आर देख लिए। आप जिनके परिवार से बात हुई थी। उनके परिवार के लोगों को बुला कर पुछ लिए। उसके सुबा उनसे हमको भेट हुई। और उनने कहा कि सर, बाबा आपके जैसे हम आदमी करविनी देखे हैं। आप बहुत महान बेखती हैं। हमने तुरंट केस उसी नहीं आपस लिया। अभी भी हमसे मुलकात किये थी। उनका मुबाइल सेब है। खरदिया सर्पन सेब अपना। दरसल धंगा पहलाने वाली बात नहीं होनी चाहिए। आपस में अपनत बना रहना चाहिए। हमें साथ सीवान है। और सीवान में यहीं लोगों ने दख्वा करके। अज तक राजमीत की है। सब खतम हो गया है। क्या यह तुटना पांडे जी को 2015 के बयानों में नहीं नजर आया। माफी मागना चाहिए नितिश कुमार को जिन्होंने कहा कि हम मर मिठ जाएंगे। और भाई बीजेप के साथ महीं गाएंगे। माफी नितिश कुमार को मंगना चाहिए। माफी मोहन मागो को मंगना चाहिए। माफी सुशिर्वोधी को मंगना चाहिए। पुना पांड़ को नहीं मांगना चाहिए याद राखिए हमने जब मेर्सी के चुनाव जी था उतिर महापरा फिक जैसे पत्रकार ने आरोग वहति किया क्या नहीं दंगा फटकाने वाली बात साब दिम साब के पिपक्ष में बोलना चालू किया हम उस पत्रकार को यहां साफ कर देना चाहते हैं हमारे जैसे पत्रकार नहीं दंगा फटकाने की बात कर रहे हैं बलहरिया की जनता आपके जैसे पत्रकार को यहां से निकाल फेकेगी मीडिया पिहार की है मीडिया बलहरिया की है हमने यह भी कहा था कि हमारे मुहमदम 45 भाइयों को मिला करके और यह लो दंगा फटकाना चाहता है यह जबान में आप क्यों नहीं दिखा रहे हैं यह आपको नहीं समझ माई आप मीडिया नहीं तो उस टाइम गलट बात बिल्क साथ आप बिल्टिया